कि अज़िए अज़ियों का तौफा लेकर हैं अपनी तरफ से सर्दियों में अगर आपके जोड़ दर्द करते हैं एनर्जी की कमी आपको फील होती है भूग बहुत लगरी होती तो आप यह बनाएं यह जो तिल के रड़ू है जो आपको गरम रखेंगे आपकी जोड़ों की दर्दें और जिसमें अंदर कोई पेन है तो वह सारी खतम करेंगी और इसे खाने से आपको जो है बहुत अवह नहीं मिलेगी तो बनाना भी बहुत असान है मैं असान त्रीकर साय से बनाओंगा इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए मैं आपको बतारता हूं दोस्तों य हाफ कप से थोड़ा सा ज्यादा 3 4 अनुदित न क्याल या यह नि एक कप के 4 यसे करें जो यह जो ती असे बईसके वह है 3 4 जी से कगतें तो अगर आपने कम बनाने यह से ज़्यादा बनाने तो आपने जितना जितने तील लेने उतना ही आपके गुड लेने यह चीनी ले सकते हैं और इसी तरह थर्फ फॉर्थ कप भी इसमें मैंने गुड लिया हुआ यह मैंने तोड़ के यहां पर रखा हुआ है तो आप हाफ पर तील भी ले सकते हैं हाफ का गुड भी ले सकते हैं या एक कप चितने आपने लड़ू बनाने उसे साथ से आपने कॉंटिटी को डबर टिपर करने नहीं इससे साइड़ पर कर देते हैं तो दोस्तों नैस इसमें जाएगा 1 टेबल स्पून के क्रीप वेजिटेबल घी और यह कंपलक्सरी इसे लाजमी डारी गया इससे बहुत इच्छा एक खास जो फ्लेवर आएगा और बाइंड करने में इससे असानी हो जाएगा नड़ूं को दोस्तों यहां मैंने फ्राइपर अगले मीडियम हीट कर लें और मीडियम हीट कर पर हम यह जो तिल है सफैय तिल इसे ड्राइर रोस्ट करेंगे इसे हलका बदामी कलर होने तक जब तक यह चठकते नहीं है तब तक हम इसे करेंगे देखिए दोस्तों यह चठकने लगे हैं चठकने से मराद यह यह पिटाखे की तरह उचलते हैं जब यह लाइट गोल्ड वरॉन होना चुरू होते हैं आपने मीडियम हीट को पर करना है तेज आज को पर ही करना अधर्वाइस यह फॉरण बर्न हो जाएंगे चले दोस्तों यह हो गए अब हम इसे साइट पर कर देते हैं अधर्वाइस यह बहुत जल्दी बढ़न हो जाते हैं चले दोस्तों आप शीरा त्यार करते हैं गुड़ का या गुड़ को डाल दें मीश में मीडियम ही ठकने आपने अधर्वाइस टू जो है टी स्पून के करीब इसके नाम पानी डाल लेंगे ताकि यह को नीचे ना लगे अबल तो यह नॉन्स्टिक पैन इसमें लगेगा नहीं से हमने मेल्ट करने हैं और साथ इसके वंटेफर स्कून के क्रीब भी शमर कर दें आलम अधिन जी दोस्तों गुड़ सादा मेल्ट हो चुक है और यह बिलकुर एडि है अमने इससे जादा कुक नहीं करना इसे दाद हमने से कोक नहीं करना दर्वाइज यह बर्न हो जाएगा और यह बहुंच ज़ली फिर जमेगा कि जस्ट हमने गोड को मेल्ट करना है जैसे मैंने कर लिए अब नेक्स्ट हम इसे तिल के अंदर शामर करेंगे और गरम गरम लडू बनाएंगे कि अलेंजी दोस्तों यह देखिए आपने तील बरॉन करके यहां पर रखे हुए एक खुले साथ आपने बर्तव में डाल लेना से और यह हमारा यह तियार है जो है गोड का शीर है इसके अंदर हम शामर कर देंगे यह से दोस्ते से मेक्स कर लें लें जी दोस्तों यह तकरीबन ठंडा हो चुक है नीम गरम हालत में आ चुक है देखी गाड़ा भी हो गए अब असानी के साहरे हम इसे बना लेंगे प्लेड में रखते जाएंगे बना बना के तब से पहले घी लगा लें थोड़ा सा हातों पे ताकि या हातों में चिपके ना गोड़क थोड़ा सो ठाएं अभी भी बहुत गरम है यह इस तरह लेड़ू बनाते जाएं और साइड पर रखते जाएं लेट जी दोस्तों हमारे मज़ेदार तिल के लेड़ू त्यार है देखिए दोस्तों भी काफी गरम है अधिक लिए बिलकुर ठंडे होकर सक्त हो जाएंगे यह देखिए कितने जबदास बनें तो आपने इसे जुरू बनाने हैं तो काफी ज्यादा बन गेंगे एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो तस ग्यारा ग्यारा के बन गें तक बन थार्ड फॉर्ट कब के साथ कुछ ने तोस्तों मैं अमीद करता हो आपको यह तील के लड़ू पसंद आए होगे अभी का जाएंगे तो आप जयाथा क्रिस्पी जात्में से जो है गुड़ को जाता कर लिजेगा तो आपने वीडियो को लाइक करना और कॉमेंट करना शेयर करना सब्सक्राइब में अपने बनाना है बहुत अच्छी और अच्छी से फरपूर असान से डीश है चंद एंग्रीडि आइकों को जोग किए अगा तकि आपको लेटव सब्डेट और नोट्रीफिकिश बिलते हैं मुझे जाता देओ कि जोलाफिस टेक है कि हुआ आप हुआ है कि हुआ है हुआ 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 अफ में झाल हो लगन में कया है